पूरे भारत को जो पढ़ना है वो उसको चार कैटेगरी में पढ़ना है, और इसी चार कैटेगरी में आपको पूरा समय लग जाता है। ये उत, भारत में उत्तर में क्या है? पर्वत श्रृंखला। उत्तर में क्या है? पर्वत। तो भारत को भौगोलिक भाग में कितनी भाग में बांटे हैं? अच्छा, पहला उत्तर का विशाल पर्वतमाला, और फिर उत्तर भारत का विशाल मैदान, पठार, उसके बाद तट तथा द्वीप, तट तथा द्वीप। इसी में आपको सब कुछ रहना है। इसमें हम वो चीज नहीं बताएंगे जो नक्शा का चीज है। समझ आ गया? नक्शा के लिए अलग से नक्शा का बैच है। Understand what I am saying? इसलिए इसमें नक्शा को नहीं घुसेड़ेंगे, वरना क्लास डिस्टर्ब हो जाता है, इधर उधर टाइप का हो जाता है। तो इसमें आपको प्रॉपर ज्योग्राफी की चीज पढ़ाई जाएगी। जो यहाँ ज्योग्राफी में पढ़ाएंगे वो वहां नक्शा में नहीं मिलेगा, और जो नक्शा में पढ़ाएंगे वो यहाँ नहीं मिलेगा, और जो छोड़ छाड़ के घूमेगा ना उसका दोनों चौपट हो जाएगा। यहाँ पर विशाल पर्वतमाला है, उसके नीचे ये मैदानी क्षेत्र, उसके नीचे ये पठार है, और साइड साइड में तट है, और इधर में द्वीप है, द्वीप है सब। हम लोग को आज स्टार्ट कौन सा करना है? पर्वत। स्टार्ट कर दिया जाए। भारत में, उत्तर भारत में सबसे बड़ा पर्वत क्या होगा? मैं नया बैच है क्या? बता देंगे। सोलह को बैच है कोई? अच्छा चलो, मैप सोलह को बैच आ जाएगा, चलो ठीक है, हमको पता नहीं कि बैच है। चलो बाबू यहाँ देखो, अब हम लोग स्टार्ट कर दिए हैं पर्वतमाला। तो भारत के किस दिशा में पर्वत है? उत्तर दिशा। कौन पर्वत है? Himalaya. भारत की उत्तर दिशा में कौन पर्वत है? Himalaya. तो पहले हम लोग Himalaya की थोड़ी सी उत्पत्ति देख लेते हैं, उसके बाद से आपको आगे बताते हैं। Himalaya पर्वत जो यहाँ है, आज से ग्यारह करोड़ साल पहले वहां Himalaya पर्वत नहीं था। रफली थोड़ा बताते हैं आपको। यहाँ पर था आपका एक पूरा सा बड़ा सा जगह पेंजिया, पेंथालासा, और बीच में था पेंजिया। ये जियोलॉजी में पढ़ाएंगे। ऊपर एक जमीन थी जिसका नाम था अंगारा लैंड, नीचे वाली जमीन थी गोंडवाना लैंड, बीच में एक सागर था जिसका नाम था तेथिस सागर। तेथिस सागर, ये जमीन उस तेथिस सागर को क्या कर दी? ढकेल ढकेल के खत्म कर दी, और उसके ऊपर के कचड़ा को क्या कर दी? ऊपर चढ़ा दी। इस सागर में जितनी मिट्टी, बालू, पत्थर, कंकड़ थे सब ऊपर चढ़ गए, सूख साख के ग्यारह करोड़ साल में कठोर होके क्या बना लिए सब? पत्थर बना लिए सब। क्या बना लिए सब? पत्थर बना लिए सब। और वही किसका रूप ले लिया है? Himalaya का रूप ले। किसका रूप ले लिया है? Himalaya का रूप ले लिया है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो आज जो हम लोग Himalaya पढ़ते हैं, पहले वहां पर क्या था? तेथिस सागर था। कौन सागर? तेथिस सागर था।
ये पर्वत कौन सा है? Himalaya. Himalaya पर्वत जो है इस ससुरा बहुत लंबा है, 900 किलोमीटर चौड़ा है। कितना है? 900। कहीं 900 है, कहीं 600 है। तो 600 मीटर नहीं, 600 किलोमीटर ससुरा चौड़ा है और ढाई हजार, कितना? ढाई हजार किलोमीटर लंबा है। इधरिया तनी ज्यादा चौड़ा है और इधरिया तनी कम चौड़ा है। तो इस टाइप का है यहाँ पे Himalaya पर्वत। इस Himalaya पर्वत को पढ़ने के लिए हम इसे चार भागों में बांट देते हैं, ध्यान से समझिएगा इसको। पहला भाग होता है ट्रांस Himalaya, जो हमको इस साइड से नहीं दिखेगा। ट्रांस मतलब ओ पट्टी का, जैसे मेरा पीठ आपके लिए क्या है? ट्रांस। बस ट्रांस बोलना, ट्रांस Himalaya क्या बोलता है? Himalaya हम। हमारा पीठ आपके लिए क्या है? ट्रांस। क्या है? ट्रांस है। हमारा पीठ की क्या चीज है आपके लिए? ट्रांस Himalaya. इसका कितने भाग हैं? चार। सबसे इधर वाला ट्रांस, कौन सा भाग है? ट्रांस। ट्रांस, ट्रांस इधर से दिखेगा, हेल के वो पट्टी जाना पड़ेगा, तब क्या मिलेगा? ट्रांस। ट्रांस की इधर देखेंगे तो मिलता है दूसरा का पार्ट बृहद। क्या है? बृहद। बृहद है। कौन सा है? बृहद। बृहद के नीचे आके देखेंगे तो मिलता है मध्य। बृहद के नीचे देखेंगे तो मध्य, बृहद के नीचे मध्य, अब मध्य के एकदम नीचे जाके देखेंगे शिवालिक। ये कौन सा हो गया? शिवालिक। शिवालिक। टोटल Himalaya के कितने भाग? छह। Himalaya के कितने भाग? छह। इधर से देखेंगे तो ये तीनों दिखेगा। कैसे समझिए ध्यान से। ये हमारा हाथ देखिए, ये शुरुआत वाला है शिवालिक, ये वाला है मध्य, और ये वाला है बृहद, और ये वाला जो हाथ दिख रहा है ये इस साइड में, ये कौन सा है? ट्रांस। ये कौन सा है? ट्रांस। तो उधर से दिखेगा कट, हाँ तीन। ये बोलिए मध्य, ट्रांस। इसमें से एगो झोल हो गया। झोल जानते हैं कौन? ये जो बना है शिवालिक, बृहद और शिवालिक, मध्य और बृहद, ये बने हैं से 11 करोड़ साल पहले। कितना साल? 11। और इधरिया वाला पहले ही बन के रेडी था। ये लगभग 13 से 14 करोड़ साल पहले बन गया था। 16 करोड़ तो प्रायद्वीप भारत था नीचे वाला। तो इसका मतलब Himalaya में मुख्य रूप से यही तीन आते हैं। ये Himalaya पहले ही बन गया। क्या हो गया? पहले ही बन गया। यानी जब तेथिस सागर अभी था ही, तेथिस सागर में मछली घूम रही थी सब, तो उधर खड़ा हो गया था कौन सा? ट्रांस। तो बनावट के हिसाब से क्या ट्रांस Himalaya बाकी के Himalaya से मैच करेगा? सबसे पुराना Himalaya कौन हो जाएगा? तो पूछा था एक बार, इनमें से कौन सा प्राचीन Himalaya है? तो ट्रांस, बृहद, मध्य, शिवालिक। कौन सा? ट्रांस। वह Himalaya की आगे की तीन श्रेणियों से पहले ही बन गया था। ऊपर वाला कौन सा हो गया? ट्रांस। ये बोलिए, ये, ये हर हिस्सा की अपनी एक विशेषता, सबकी अपनी एक विशेषता। ट्रांस Himalaya जो है, आप अगर जाएँगे तो ये सारी श्रेणियों को पार करके आपको तब जाना पड़ेगा। और ट्रांस और बृहद इतने ऊँचे हैं, इतने ऊँचे हैं कि इनकी औसत ऊंचाई लगभग 6000 मीटर है। यानी इनमें एवरेज लगभग लगभग यहाँ जितने पहाड़ मिलेंगे सब कितने मिलेंगे? 6000। और उससे भयानक ये बृहद वाला है इकसठ सौ मीटर। कितना? इकसठ। जबकि आप जान के ताजुब करेंगे, दुनिया का बाकी, बस Himalaya को छोड़ दीजिए, केवल किसको छोड़ दीजिए? Himalaya को। तो बाकी दुनिया के जितने पहाड़ हैं वो सब 6000 किलोमीटर, 6000 मीटर में, कितने? 6000, यानी 6 किलोमीटर ऊंचाई में सिमट जाते हैं। चाहे वो दक्षिण अमेरिका का एकांकागुआ हो, उत्तर अमेरिका का रॉकी का एल्बर्ट हो, चाहे वो माउंट ब्लांक हो यूरोप का, एल्बर्स हो रूस का, चाहे वो किलिमंजारो पर्वत 5500 मीटर अफ्रीका का हो, यानी जिस जहाँ पर वो लोग अपनी दम तोड़ देते हैं, जिस ऊंचाई पर दुनिया के बाकी पहाड़ मर जाते हैं, खत्म हो जाते हैं, वो तो अभी इसका औसत है। क्या है? एवरेज है। एवरेज मतलब मोटा मोटी इतने, अब एकरों से बड़ है, समझ में कि नहीं? अब जैसे कोई औसत औसत रोटी अगर कोई पंद्रह रोटी औसत खाए तो हुमच के कितना खाएगा? बहुत ज्यादा खाएगा। अरे यहाँ लड़का बदल गया ना, ई भी कोनो काम का नहीं है। चलो कहते <laughs> चलो ध्यान से समझते हैं। इसमें अलग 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 यहाँ पे देखिए, सबसे ज्यादा ऊँचा कौन है? ये वाला। तीनों सब Himalaya चारों एक साथ बने हैं, पढ़ना चारों को है, लेकिन बनावट की दृष्टि से क्या ट्रांस Himalaya बाकी के Himalaya से मैच करता है? नहीं करता है। तो हम पहले कौन सा पढ़ेंगे? ट्रांस, उसके बाद बृहद, उसके बाद उसके बाद जितना ज्यादा ऊंचाई पर जाएँगे, जितना ज्यादा ऊंचाई पर जाएँगे उतना ज्यादा वहाँ ठंड पड़ेगा। ठंड पड़ने से वहाँ बर्फ भीषण पड़ता है। बर्फ क्या पड़ेगा? भीषण। तो इतना बर्फ पड़ने के कारण ये ट्रांस Himalaya और बृहद Himalaya पूरी तरह से ससुरा चौपट हो जाता है। सब पूरी तरह से क्या हो जाता है? चौपट हो जाता है। तो यहाँ क्या पेड़ पौधे पाए जाते हैं ज्यादा? नहीं, यहाँ पेड़ पौधे ज्यादा नहीं पाए। यहाँ टेम्परेचर ससुरा माइनस में रहता है, माइनस बीस डिग्री, माइनस तीस डिग्री। ट्रांस Himalaya में एगो जगह है सियाचिन ग्लेशियर, माइनस पचपन डिग्री। रे भाई साहब, वो तो कोरोना का फाइजर वैक्सीन को रखने के लिए वहाँ फ्रीजे की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऐसे ही घूमेगा सर, कोरोना वैक्सीन लगा दे। <laughs> भारत में फाइजर की वैक्सीन नहीं लाई गई क्योंकि उसको माइनस साठ डिग्री पर रखना था। इतना ठंड है तो क्या वहाँ जानवर भी पाए जाएँगे? नहीं पाए जाते हैं। तो इन दोनों पर जानवर वनस्पति नहीं पाए जाते हैं। जबकि मध्य Himalaya वाला एरिया है, यही पर्यटन वाला जगह है, यही घूमने फिरने वाला जगह है। कुल्लू, मनाली, शिमला, देहरादून, ये सब जितना जगह आते हैं सर ना, बढ़िया बढ़िया जगह, ये सब किसमें आते हैं सर?
मसूरी, रानी खेत, ये सब किसमें है? मध्य Himalaya. ये वाला जो शिवालिक Himalaya है तो अभी शुरुआत है, चढ़िए रहे हैं इस पे, अभी इसमें क्या है, चढ़ रहे हैं। तो इधर से ये हिस्सा किसमें हो जाता है भाई? स्टार्टिंग वाला हो जाता है। तो Himalaya को कितने हिस्सा में समझिए? चार। किसका? चार। चारों अलग अलग पार्ट में रह पाते हैं। इसमें आप देखेंगे तो ये जो Himalaya है, ट्रांस Himalaya, इसमें ज्यादा ऊंची ऊंची चोटियां नहीं है, ज्यादा ऊंची ऊंची चोटियां नहीं है। लेकिन अगर आप बात करेंगे बृहद Himalaya की, तो इस बृहद Himalaya में, किसमें? बृहद Himalaya में बहुत ज्यादा ज्यादा ऊंची ऊंची चोटियां हैं। नंगा पर्वत है इसी के अंदर, इस किसमें? बृहद Himalaya में। इसमें आपका आता है नंगा पर्वत। नंगा समझते उघारे। देखो भैया, एक अलग होता है नंदा, वो भी है इसमें, एक है नंगा उघारे पर्वत। तो इसमें एक आता है नंगा पर्वत, स्टार्टिंग ये होता है उधर से नंगा पर्वत, बंदर पूंछ, गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ, कामेत पर्वत, नंदा देवी, अंदर धौल, ये धौला, धौलागिरी, धौलाधार नहीं जी, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मनसालू, गौरी शंकर, ये जितने सब छोयू, माउंट एवरेस्ट, मैकालू, कंचनजंगा, नामचा बरवा, ये कामेत, ये सब पर्वत जितने बड़े बड़े हैं सब किसमें है? सब बृहद। किसमें है सब? बृहद में। सब क्वेश्चन पूछता है ससुरा, कौन पर्वत किसमें है? और चार गो दे देगा, एगो चार गो इंगन क्या दे देगा आपको क्वेश्चन में, चार गो पहाड़ दे देगा, लो पश्चिम से पूरा बिछा दो, बिछा दिए आप, गड़बड़ा जाता है। देखो ये पर्वत श्रृंखला कौन सी हो जाएगी? ये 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 ट्रांस में आपको दुइये को चोटी महत्वपूर्ण याद रखना है। ट्रांस में कितनी चोटी याद रखना है? दो चोटी, इसलिए यहां दो को चोटी बना दिए। और सबसे ज्यादा पर्वत चोटियां किसमें है? किसमें है? बृहद। ट्रांस Himalaya पूरा यहां तक नहीं आता है, ट्रांस Himalaya शुरुआत से लेके यहां तक नहीं आता है, ट्रांस Himalaya यहीं पे खत्म हो जाता है, ये आगे तक नहीं आता है, ये यहीं पे आकर इसी में मिलके खत्म हो जाता है। शुरुआत से लास्ट तक कितने जाते हैं? तीन। कौन, ये कौन सा है? ये वाला जो है ये इसके इस साइड में है, ये जो पर्वत है ये ये वाला अभी तो आपको सामने दिख रहा है, इसको तोड़ देंगे तो ये किधर लटक जाएगा? नीचे। ये ब्लू लाइट वाला दिख रहा है ना, ये ब्लू वाला, इसको अगर यहां से पाइप तोड़ देते हैं यहां से लकड़ी, तो ये किधर लटक जाएगा? नीचे। तो ये इस टाइप में है, सबसे ऊंचा में कौन मिलेगा? और ये क्या, ये ऊंचा है, इसको तोड़ना पड़ेगा इस साइड में आएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? सबसे ज्यादा चोटियां किस पर है? हाँ, अब आपसे हम पूछते हैं सबसे ज्यादा ठंडा किस पे पड़ेगा? हाँ, कई को कर ऐसे ट्रांस कर ऐसे उन्ने इफेक्ट दे दम ठंडा, जितने ज्यादा ऊंचा होगा उतने ठंड पड़ेगा। सबसे ज्यादा ठंड किस पे पड़ेगा? हाँ, बृहद पे ज्यादा ठंडा पड़ता है। सबसे कम वनस्पति किन दो पर्वतों पर?
बृहद और ट्रांस। सबसे ज्यादा वनस्पति हाँ शिवालिक, किसमें? शिवालिक, शिवालिक पर। ये निचला हिस्सा पर्यटन के लिए सबसे अच्छा ये वाला, शिवालिक नहीं जाएगा भैया। अरे भाई पहाड़ पे का मतलब कौन चीज, पहाड़ लगे कि पहाड़ है, ये तो सोचा पहाड़ जिसे लगबे नहीं करता है शिवालिक, तो पर्यटन के लिए सबसे अच्छा। और जितने माउंट एवरेस्ट वगैरह वगैरह पे जाते हैं, इतना तो रफली आइडिया हो गया। ट्रांस Himalaya भारत के उस दिशा में है, इसलिए इसे कहते हैं पार Himalaya. क्या कहते हैं? पार Himalaya. इसकी औसत ऊंचाई कितनी है? 6000 मीटर। ये कहीं कहीं 6000 मीटर से ज्यादा भी है और कहीं कहीं 6000 मीटर से कम भी है। ये सबसे ज्यादा क्या चीज है? प्राचीन है। Himalaya के बनने से पहले कौन बन गया था? ट्रांस, ट्रांस Himalaya. कौन सा Himalaya? ट्रांस Himalaya. ये बेसिकली कहां आ जाता है? जम्मू कश्मीर में। कहां पे? जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर वाला एरिया किसमें आता है? ट्रांस Himalaya में। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं जम्मू कश्मीर वाला एरिया से। ये मध्य बृहद, अब बीच, बीचों बीच वाला मध्य, बीच वाला कौन सा हो जाएगा? मध्य। ये तो Himalaya होगा। और ऊपर वाला कौन सा है? ट्रांस। यानी जम्मू कश्मीर टोटल किसमें आएगा? हाँ, जम्मू कश्मीर आएगा ट्रांस में आएगा। जम्मू कश्मीर की इस ट्रांस में सबसे ऊपर ट्रांस Himalaya, जो खुद Himalaya का एक हिस्सा है, ट्रांस Himalaya जो Himalaya का खुद ही एक हिस्सा है, इसमें एक चोटी है जिसका नाम, इसमें सबसे ऊपर वाला हिस्सा का नाम है काराकोरम। क्या नाम है? काराकोरम। काराकोरम। ट्रांस Himalaya का खुद का चार भाग है। क्या है? खुद का चार भाग। कौन सा ये? काराकोरम। उसके नीचे है लद्दाख। कौन सा है? लद्दाख। उसके नीचे जास्कर, उसके नीचे पीर पंजाल। ये चारों के चारों किसमें है सब? क्या ये Himalaya का हिस्सा है या ट्रांस Himalaya का? ट्रांस Himalaya का हिस्सा। ये Himalaya का हिस्सा ना होके ट्रांस Himalaya का। ट्रांस Himalaya में कितने हिस्से हैं? कितने? कौन कौन? काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल। इसका मतलब इसकी जो पत्थर होंगे वो बहुत पुराने होंगे। अगर हम इन तीनों श्रेणियों से क्या करने लगे, तुलना कराने लगे, तो इसके पत्थर क्या होंगे? ज्यादा पुराने होंगे। लेकिन कुछ कुछ ऐसे पत्थर मिले हैं पीर पंजाल में। किसमें? पीर पंजाल में, जो नया पर्वत है। कैसा है? नया पर्वत है। इसलिए कुछ भूगोलवेताओं ने, किसने? कुछ भूगोलवेताओं ने यह कहा है कि आप पीर पंजाल को, किसको? पीर पंजाल को किसमें नहीं रखिए? ट्रांस में नहीं रखिए, ट्रांस में नहीं रखिए। समझ में आ रहा है? ऑरेंज मोबाइल क्या कर रहा है? रखो उसको, इधर ध्यान दो। ये ऊपर वाला कौन सा है? काराकोरम। ये जास्कर, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, कलेजा पार। इसे शॉर्टकट में क्या कहेंगे? कलेजा। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर, याद रहेगा। अब हमें स्टार्ट करना है कहां से? काराकोरम से। काराकोरम में दो प्रमुख चोटियां याद रखना है, इसमें दो इसके विस्तार याद रखना है और चार यहां पर ग्लेशियर याद रखना है। जो आप में नक्श, कितने लड़के नक्शा वाले बैच में है, उसमें आपको ये सब नहीं बताया होगा कि विस्तार, चोटी, ये वो कुछ नहीं, चुपचाप काराकोरम खत्म, निकलिए। काराकोरम को शॉर्टकट में क्या कहा जाता है? के। अरे शॉर्टकट में के बोलेंगे ना, तो K one, K two, K three, K four, K five, ऐसे पचहत्तर को है। समझ में गया? क्यों इतना गिनती याद रखता है? के वन का भी कोई खास वैल्यू नहीं है। के टू का नाम है गाडविन ऑस्टिन, के टू का नाम है गाडविन। के फोर का नाम है गैसर ब्रूम, केसर के फोर का नाम क्या है? गैसर ब्रूम, गैसर ब्रूम। तो काराकोरम की दो सबसे प्रमुख चोटी याद रखेगा, K two, K four, K two, K four, K two, K four, K two, K K four क्या होता है? के से क्या होता है? काराकोरम। के से? कारा काराकोरम। के वन को के वन लिख दिए जी। के टू को क्या कहते हैं? गाडविन ऑस्टिन, छियासी सौ ग्यारह मीटर। कितना? छियासी सौ। ये भारत की सबसे ऊंची चोटी है, भारत की सबसे ऊंची चोटी है। एक बार क्वेश्चन पूछा था, लड़का लोग फंस गया था, कहा था कि सुनिए ध्यान से, भारत की सबसे चोटी, नक्शा वाला चीज नक्शे में रहे तो वो यहाँ काम ना करेगा, नक्शा में से पढ़ के आया, कहा सर भारत की सबसे ऊंची चोटी और भारत में सबसे ऊंची चोटी नहीं। कहा था इनमें से कौन सा बृहद Himalaya की सबसे ऊंची चोटी है? तो बृहद Himalaya की ऊंची चोटी में सब लड़कों को सबसे पता था कि भैया सबसे ऊंचा माउंट एवरेस्ट है और सेकंड नंबर आता है के टू, और उसने बोला था बृहद Himalaya का। अब बताओ भैया बृहद Himalaya में क्या ये के टू आएगा? अरे भैया तो क्वेश्चन ही अलग कर दिया, बृहद Himalaya में तो अबे नहीं करेगा, काम का तो कैटेगराइज ही अलग कर दिया। वो पूछ रहा है इसमें बृहद वाले में, बृहद वाले में बहुत सा पहाड़ है, अब वो जब पढ़ाएंगे तो आपको बता देंगे कौन सा उसमें, अभी जस्ट आगे बताएंगे, तो आप इसको ध्यान रखिएगा। काराकोरम में दो प्रमुख चोटियां याद रखेंगे, गैसर ब्रूम और गाडविन ऑस्टिन। गैसर ब्रूम और गाडविन ऑस्टिन, गैसर ब्रूम और गाडविन, गाडविन ऑस्टिन को के टू, गैसर ब्रूम को के फोर, गैसर ब्रूम को के फोर। ये काराकोरम पहाड़ी जो है, ये काराकोरम पहाड़ी ये ऊंचाई पर होने की वजह से यहाँ बहुत ज्यादा क्या है, ग्लेशियर है, यहाँ बहुत ज्यादा ग्लेशियर है, जिसमें सबसे प्रमुख ग्लेशियर का नाम है Siachen glacier, Hispar glacier, Siachen glacier, Hispar glacier, दो ग्ले, Siachen glacier, Hispar glacier, Baltoro glacier, कौन glacier? Baltoro glacier, Biafo glacier, Biafo glacier, Biafo glacier, Biafo glacier, Baltoro, Bisper.
Whisper glacier, sorry Whisper Hispar glacier, Hispar glacier और एक है Siachen glacier, Siachen glacier. Total कितने ग्लेशियर इस पे? चार। कितने ग्लेशियर? सबसे ऊंचा ग्लेशियर, सबसे बड़ा भारत में ग्लेशियर, हाँ, सियाचिन ग्लेशियर। ध्यान से चलते समझते रहिए, सियाचिन ग्लेशियर। दूसरा हिस्पर ग्लेशियर, बाल्टोरो, बाल्टोरो, टोरा नहीं है टोरो, बाल्टोरो। कौन सा है? बाल्टोरो। दूसरा बियाफो, बियाफो। टोटल कितने ग्लेशियर? इस पर्वत का कुछ हिस्सा आगे हेल के चाइना में चल गया है, तो जो हेल गया है उसको दूसरा रंग से रंग देते हैं। ये हेल थोड़ा सा धंस गया, यहाँ क्या हो गया? धंस गया, धंस गया, और हेल के इधर आगे चला गया, हेल के क्या हो गया? आगे चला गया। तो हिम काराकोरम का वह हिस्सा जो हेल के आगे चला गया इसे कहते हैं पामीर। क्या कहते हैं? पामीर। और वहां जाके तीन गो पहाड़ से मिल गया है, इधर हिंदुकुश से मिला है, इधर कुल्लून शान से मिला है, उस साइड में तियन शान से, ऐसे पहाड़ों से मिल गया है यहाँ पर। तो ये कौन सा पर्वत है? पामीर। पामीर का पठार जो है वो तीन तीन तो आपस में जाके मिल गया है, तो वो कोना न निकल के इस तरह से क्या हो गया? बराबर हो गया। तो उसे हम दुनिया का छत कहते हैं। दुनिया का छत, दुनिया का छत किसे कहते हैं? पामीर का पठार। इसे पठार क्यों कहते हैं? ऊपरा से ऐसे कोना ना निकल के ऐसे क्या हो गया? बराबर। कोनमा निकलने रहता तो पर्वत। अब बस तनी से थूर दीजिए तो ऐसे कोना है, यहाँ पे ले जाके जेसीबी से बकोट बकोट के ऐसे बराबर कर दीजिए, क्या हो जाएगा? पठार। इतनी चुकी थोड़े रहता है, बकोट देंगे। बिहार बराबर रहता है, अकेले पहाड़ एगो बकोटिए ना काम हो जाएगा आपका। समझ में आ गया? सो रहा है क्या ये काला वाला? नहीं सो रहे हो? चलो ध्यान दो इधर। अब यहाँ पे हमेशा बर्फ भयानक पड़ते रहता है, यहाँ बहुत मोटा मोटा बर्फ का पड़त है। ये सब किसका नाम है? एक कोगो का नाम, बृहद Himalaya का नाम। इसकी औसत हाइट जो है वो इकसठ सौ मीटर है। देखो भाई किलोमीटर लिख दें तो आप समझिए गलती से हो गया। बृहद Himalaya के कितने नाम है भैया? कई ठो नाम है। बृहद Himalaya में नाम की कमी है? नहीं, यहाँ कई ठो नाम है सब। बोलिए बृहद Himalaya को ही क्या कहते हैं? सर्वोच्च, महान, मुख्य, आंतरिक, हिमाद्री। हिमाद्री क्यों कहते हैं? सबसे ज्यादा ऊंचाई के वजह से बर्फ पड़ता रहता है, सबसे ज्यादा ऊंचाई की वजह से ही इसे सर्वोच्च Himalaya कहते हैं, और सर्वोच्च होने की वजह से इसे महान Himalaya कहते हैं। और Himalaya की मुख्य पहचान माउंट एवरेस्ट से होती है, इसलिए इसे मुख्य Himalaya भी कहते हैं। ये आंतरिक है क्योंकि इधर से दूर चढ़िएगा शिवालिक और हिमाद्री, शिवालिक और मध्य, और उधर से पढ़ेंगे ट्रांस, तो अभी पड़ेगा ससुरा बीचे में यहाँ पर, इसलिए इसे क्या कहते हैं? मध्य। और ये सबसे बड़ा है इसलिए इसे बृहद Himalaya. यह Himalaya अपनी चोटियों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? चोटी के लिए। देखो भाई ये जो चोटी जो होता है, लड़की सबका भी जो चोटी होता है बचपन में देखते होंगे ऊपर ऐसे बांध के और रबड़ लगा के ऐसे निकाल दिया जाता था। तो वैसे ही पहाड़ का भी क्या होता है? चोटी होता है। पर्वत जो होते हैं वो कई एक ही, जैसे पर्वतों की एक श्रृंखला होती है, ऐसा पहाड़ थोड़ी रहेगा ये जा रहा है पहाड़, ऐसे पहाड़ रहता है नहीं रहता है। कई ठो ऐसे इस तरह होते हैं ऐसे।
इन्हें क्या कहा जाता है? पर्वत श्रृंखला, माउंटेन रेंज, पर्वत श्रृंखला या माउंटेन रेंज। इसका हर एक हिस्सा ये पर्वत चोटी कहलाता है। क्या कहलाता है? पर्वत चोटी कहलाता है। और इन पर्वत चोटी में जो सबसे ऊंची चोटी है उसे कहते हैं सर्वोच्च चोटी। क्या कहेंगे? सर्व। तो क्या कोई पर्वत श्रृंखला, क्या कोई पर्वत श्रृंखला अकेले पहाड़ से बनेगा? अकेले पहाड़ से नहीं बनेगा। पहाड़ और पर्वत में मुख्य अंतर यह है कि पहाड़ 1000 मीटर से नीचे और पर्वत 1000 मीटर से ऊंचा। पहाड़ 1000 मीटर से नीचे और पर्वत 1000 से ऊपर। ये पर्वत, पर्वतों की कई सारी अगर लाइन से खड़े रहेंगे तो क्या कहेंगे? पर्वत श्रृंखला। ये यहां कश्मीर से शुरू होकर बड़ी दूर तक जाता है, अरुणाचल प्रदेश तक। देखिए ना, बृहद Himalaya यहां से शुरू होगा, अब बड़ी दूर तक उधर जाएगा, इस साइड तक बहुत लंबा दूरी तक जाता है। ये यहां तक इस तरह से जाएगा। किसी को दिक्कत? ये इधर शुरू होता है नंगा पर्वत से। कहां पे? नंगा पर्वत। ये पीओके में है। कहां है? पाकिस्तान वाले एरिया में चला जाता है। नंगा पर्वत कहां से चालू होगा? नंगा पर्वत। नंगा, नंदा नहीं, नंगा। और यहां पर है नामचा बरबा। कौन सा है? नामचा बरबा। नंगा से नामचा बरबा। तो तीन गो उत्तराखंड में याद रहेगा, बंदरपूंछ, कामेत, नंदा देवी। देखो भाई, बंदरपूंछ और कामेत के बीच में, बंदरपूंछ और कामेत के बीच बहुते पहाड़ है। इसी के बीच में यमुनोत्री है, गंगोत्री है। ये दो गो नाम एक साथ आपको सबको याद रहेगा। गंगोत्री याद आएगी तो यमुनोत्री गधा को भी याद आएगा, बद्रीनाथ याद आएगा तो केदारनाथ पक्का याद आएगा। तो जब गंगोत्री याद आया तो यमुनोत्री, केदारनाथ आया तो बद्री। आई दोनों किसके लिए है? भोलेनाथ। यहाँ भोलेनाथ का ना मंदिर है। अरे भाई गलती हो जाता ऐसा मत कहियो हमरा, मतलब हमको ये सब बात पता रहता है, लेकिन पता नहीं क्यों धार्मिक चीज में उतना कॉन्फिडेंस से आवाज नहीं निकलती है। जो गलती हो जाएगा तो हमारा पीछे पड़ जाएगा सब, है कि नहीं? यहाँ भोलेनाथ का ना है तो तू लोग काहे मरियल ऐसा बोला है, दोनों को नहीं पता है। धौलागिरी से दियल है अन्नपूर्णा, मनसालू, गौरी शंकर, छोयू, छ लिख देते हैं, छोयू। क्या हो गया? छू हो गया। क्या हो गया? छू हो गया। छू हो गया ना मतलब भाग जाना, छू हो जाना मतलब भाग जाना। और अगर कोई माउंट एवरेस्ट पे भाग जाए तब क्या होगा? ससुरा बहुत ऊंचा पे भाग गया। तो गौरी शंकर छू हुआ कहां पर? माउंट एवरेस्ट पर। किस पर हो गया? माउंट एवरेस्ट। किस पर हो गया? माउंट एवरेस्ट पर। किस पर हुआ? माउंट। उसके बगल में मैकालू, माउंट एवरेस्ट के बगल में मकालू, माउंट एवरेस्ट के बगल में मैकालू, माउंट एवरेस्ट के बगल में मौका। ये नेपाल के सारे श्रेणियां याद रहेंगे। हाँ अरे भाई बड़ी उटपटांग हो जाता है, सीक्वेंस से पूछ देता है, जहां तहां से दूगो उठा लेगा, एगो एन्ने से नोच लेगा, एन्ने से, एगो एन्ने से, एगो उधर से नोच लेगा, और यूपीएससी में थमा देगा, लीजिए पश्चिम से पूरा बटोरते रहिए इसको। इधर बोलिए, बंदरपूंछ, कामेत, नंदा देवी। अब आते हैं नेपाल में, इधर आइए, नेपाल में आ जाइए। धौलागिरी, धौलाधार नहीं, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मनसालू, गौरी शंकर, छोयू, Mount Everest, Makalu. Mount Everest याद रहेगा, माउंट एवरेस्ट और मैकालू। कंचनजंगा, ये नेपाल और भारत के सीमा पर है, यानी सिक्किम में है। तो ये कौन सा है? कंचनजंगा। इधर में कंचनजंगा। आइए नामचा बरबा, नामचा बरबा कौन सा हो गया? नामचा बरबा। सीक्वेंस याद रहेगा। इसे हम लोग क्या कह सकते हैं? मध्य Himalaya. एक ससुरा को लघु Himalaya कहा जाता है। इसकी ऊंचाई लगभग तीन हजार मीटर है। सबसे उधरिया वाला का साठ, छह हजार, उसके इधरिया वो इसका तीन हजार। कितना है? तीन हजार। ये किस लिए फेमस है? पर्यटन के लिए। किसके लिए? पर्यटन समझते हैं ना, घूमने फिरने के लिए पर्यटन। अब इस पर्यटन में तो आपको बहुत ज्यादा मिलेगा। हिमाचल प्रदेश का कुल्लू, शिमला, मनाली, डलहौजी, एक और जगह है डलहौजी, बहुत फेमस जगह है डलहौजी। डलहौजी, रानीखेत, हल्द्वानी, नैनीताल, नैनीताल, ये सब जगह पर्यटन वाला कहां पर है? मध्य Himalaya में। पर्यटन घूमने फिरने वाला सब कहां पे है? मध्य Himalaya. जंगल वगैरह कहां पर है? मध्य Himalaya. ऊपरा जंगल मिलेगा, बर्फ है पूरा, तो जंगल वगैरह कहाँ है? मध्य Himalaya. समझ में गया? ये जगह कौन सा है? जंग, पर्यटन के लिए, जंगल के लिए। यहाँ पर कुछ जब बर्फ पिघलता है ना तो वहां पर घास जम जाता है। क्या जम जाता है? घास जम जाता है। मध्य Himalaya में क्या जम जाता है? घास जम जाता है। कोई कहे ना कि काराकोरम में घास जमेगा, उधर बृहद वाले में बर्फ है, उस पर घास कहां से जमने वाला है? उसके नीचे बृहद वाले में भी घास नहीं जमेगा। क्या घास जमेगा? नहीं। घास किस पे जमता है? मध्य Himalaya, यानी तीसरे पार्ट वाले में क्या जम जाता है? घास जम जाता है। इस घास को हम लोग मर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं? मर्ग। जैसे कश्मीर में सोन मर्ग, गुल मर्ग, तो मर्ग घास को क्या कहा जाता है? मर्ग। घास को क्या कहेंगे? मर्ग। घास को मर्ग। सोन मर्ग, सोन मर्ग, सोन मर्ग, गुल मर्ग, सोन मर्ग और गुलमर्ग। उत्तराखंड के लोग इसे प्यार कहते हैं। क्या कहते हैं? प्यार। प्यार नहीं रे, पूरा प है, देखियो, समझ में आ गया ना? प्यार है, प्यार। उत्तराखंड में कुछ नहीं कहते हैं।